यह कहानी एक सत्य खटना पराधारित है एक सज्जन ब्यक्ति अपनी पत्नी से परिशान होकर पांच साल को अले घर छोड़कर चला जाता है पांच साल बाद वही ब्यक्ति जोगी बनकर अपने घर वापस आता है पती को देखते ही पत्नी पहशान लेती है से इस कहानी आगे देखिए जय बाबा गुरुगो रखना अरो बेटा दिजोगी पकेर संज्जासी दरवाजे प्याया है बेटा कोई घर में हो तो देख चले आओ बेटा आवतानी बाबा बैठे हम अम आवताने ठीक बेटा जय बाबा गुरुगो रखना अरी स्वामी जी तूं आपके कहां कहां ना ढूड़नी आखिर में कवन कमी हो गई जी आ भाई जोगी बन गई नी काहे आप हमरा के नईखी पहचान कवन गुना हम कर देहनी की ए धारन में आगे नी है सब हमनी के छोड़ शाड़ के के हूँ के कुम गलती नेखे भाई सब उपरवाले करम करम सहोला बाई जोगावारम आई हो जोगावारम आई सुन तने बोलो बच्चा जोगावारम आई हो जोगावारम आई भारवात वैला स्वामी जोगावारम आई इस जोगी ठकिर को ऐसा संद क्यों बोल रही हूं मा मैं तिसी का स्वामी नहीं मैं तु रंता जोगी बैता पानी हूं मा इसे मत बोले मेरी बाद फे सुलनो बच्चा बोले समये हसावे हो समये रुवावे समये हसावे हो समये रुवावे समये माई हमके बन बन घुमावे कर दो कर दो कर दो बताई अभीत पूरा उमर बागी राहल हका जरी रेला है भगवा धारण कैला के मत्रो भाँ अब उसे किसी से खु़ी मत्लब नहीं है भाँ मेहमूल भाया के वजार सभी दूर हो गया हूँ भाँ खाप ना समशक सुनी ना ही तु रहबा घरवा के समझाई साजल से नुरवा बोला कैसे धोवाई आपके ना रहला पे साबके हों के काका ना सुना के चल जाला सब समय का दोश्य माँ मेरी कोई गलती नहीं है माँ ना ही तु रहबा घरवा के समझाई साजल से नुरवा बोला कैसे धोवाई पगली बनाई हो पगली बनाई हो पगली बनाई घरवातु एला स्वामी जोगवर माई कर दो बनाई हो पगली तु आरवाई झाल बनाई होता में कर दो कर दो किसमत में लिखल जेवान उहे माई होई बिधना का लेखाने हो तार नाड़ी कोई सुनुमा किसमत में लिखल जेवान उहे माई होई बिधना का लेखाने हो तार नाड़ी कोई बिवेक बतावे हो प्रिंसे सुना ले समये माई हमके बन बन खुमा ले घारवातु एला स्वामी जो गवार माई समये माई हमके बन बन खुमा ले घारवातु एला स्वामी जो गवार माई समये माई हमके बन बन खुमा ले हब उसे तहीं सब छोड़ देई